जय बजरंगबली। प्रिय दोस्तों, आज पुनः आप लोगों का हमारे भाग्य ज्योतिष चिंतन में स्वागत है। बहुत से मित्रों का कहना है कि आप ऐसे कोई योग मुझे बताइए कि जो मैं अपने कुंडली में देख सकूं कि हमारे कुंडली में सरकारी जॉब के योग कब बनते हैं और किस तरह बनते हैं। इसलिए हम आप लोगों के लिए सरकारी जॉब के लिए 30 योग अच्छे योग लेकर आए हैं। कुंडली के में 10वें स्थान को सरकारी नौकरी के लिए जाना जाता है और देखा जाता है। दसम स्थान में अगर सूर्य, मंगल या बृहस्पति की दृष्टि पड़ रही है होती है, साथ ही उनमें छठे भाव से संबंध होता है तो सरकारी नौकरी का प्रबल योग बन जाता है। ऐसे योग बनते हैं तो निश्चय ही आपको सरकारी नौकरी मिलेगी। कभी कभी यह भी देखा जाता है कि जातक की कुंडली में दसम में हो तो यह ग्रह होते हैं, लेकिन फिर भी जातक को संघर्ष करना पड़ जाता है। तो ऐसे में अगर सूर्य, मंगल, बृहस्पति पर किसी पाप ग्रह की दृष्टि, अशुभ ग्रह की दृष्टि पड़ती होती है, तब जातक को सरकारी नौकरी प्राप्त करने में दिक्कतें आती हैं और अधिक कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। दूसरा योग, जन्म कुंडली में जातक का लग्न, जन्म कुंडली में यदि जातक का लग्न मेष, मिथुन, सिंह, वृश्चिक और वृष का या तुला का हो तो ऐसे शनि ग्रह और गुरु बृहस्पति का एक दूसरे से केंद्र या त्रिकोण में हो तो सरकारी नौकरी के लिए अच्छे योग उत्पन्न होते हैं, अच्छे योग बनते हैं। तीसरा उपाय, तीसरा योग, जन्म कुंडली में यदि केंद्र में अगर चंद्रमा बृहस्पति एक साथ में हो तो उस स्थान में भी सरकारी नौकरी के लिए अच्छे योग बन जाते हैं। साथ ही इस तरह के में चंद्रमा और मंगल भी अगर केंद्रस्थ हैं तो सरकारी नौकरी के लिए संभावना बढ़ जाती है और संभावना होती है कि मिल जाती है नौकरी। चौथा, कुंडली में दसम घर के बलवान होने के साथ तथा इस घर पर एक या एक से अधिक शुभ ग्रह का प्रभाव होने से जातक को अपने कैरियर क्षेत्र में बड़े सफलता मिलती है तथा इस घर पर एक या एक से अधिक बुरे ग्रहों का प्रभाव होने अधिक बुरे ग्रहों का प्रभाव होने के कारण दिक्कतें आने लग जाती हैं। पांचवा, ज्योतिष शास्त्र में सूर्य तथा चंद्रमा को राजा का माना जाता है, यह ग्रह के रूप में जाना जाता है। सूर्य, चंद्रमा तथा लग्न, धन, चतुर्थ तथा कर्म से संबंध या इनके मालिक के साथ संबंध सरकारी नौकरी की स्थिति पैदा करते हैं। सूर्य का प्रभाव चंद्रमा की अपेक्षा अधिक होता है।
लग्न पर बैठे किसी ग्रह का प्रभाव व्यक्ति के जीवन में सबसे अधिक प्रभाव रखने वाला माना जाता है। लग्न पर यदि सूर्य या चंद्रमा की स्थिति हो तो व्यक्ति निश्चय ही अपने कैरियर में ध्यान देता है और निश्चय ही उसे सफलता प्राप्त होती है। अधिकतम नाम कमाने वाला व्यक्ति होता है और बहुत ही सफल व्यक्ति होता है। चंद्रमा यदि दसम भाव में दृष्टि या दशमेश में साथ ही युति सरकारी क्षेत्र में सफलता का दर्शाता है। यद्यपि चंद्रमा चंचल या तथा स्थिर राशि है, जिस कारण से जातक को नौकरी मिलने में थोड़ी परेशानी आती है। ऐसे जातक नौकरी मिलने के बाद स्थान परिवर्तन या अपने परिवर्तन क्षेत्र में करते रहते हैं और बहुत अच्छे अपने आगे उन्नति उनको प्राप्त होती है। सूर्य तथा चंद्रमा की स्थिति दसमांश कुंडली में लग्न या दसम स्थान पर होने से व्यक्ति राजकार्यों में व्यवस्थित रहता है। ऐसे जातकों को बड़े ही अच्छे अच्छे अवसर प्राप्त होते हैं, बहुत अच्छे अच्छे योग मिलते हैं। सूर्य धन स्थान पर स्थित है तथा दशमेश को देखे तो व्यक्ति को सरकारी क्षेत्र में नौकरी मिलने के योग बन जाते हैं। ऐसे जातक हमेशा सुफल योग रहता है, गुण वाला व्यक्ति रहता है, गुणी और चुप तरीके से अपने कार्य को करने में सफलता प्राप्त करता है। यदि जातक के ग्रह अद्यपि बली हो तो तभी भी वे अपने क्षेत्र में संबंधित सरकारी नौकरी देख सकता है। मंगल सैनिक है या उच्च अधिकारी बुध बैठा या गुरु शिक्षा का क्षेत्र संबंधित शुक्र भी देख सकते हैं, तो संबंधित यह योग बनते हैं तो अच्छे कार्य में आपको सफलता प्राप्त होगी। सूर्य चंद्रमा का चतुर्थ प्रभाव जातक को देता है, सरकारी क्षेत्र में नौकरी प्रदान कराता है। इस स्थान पर बैठा ग्रह सप्तम दृष्टि से कर्म स्थान को देखता है तो निश्चय ही आपके अच्छे योग बन जाते हैं। यदि सूर्य दसम भाव में स्थित है तो व्यक्ति को सरकारी कार्यों से अवश्य लाभ मिलता है। दसम स्थान कार्य का स्थान माना जाता है। इस स्थान पर सूर्य का स्थित होना व्यक्ति के सरकारी क्षेत्र में अवश्य उजाला देता है। सूर्य दसम स्थान का कारक होता है, जिस कारण इस भाव में फल मिलने के प्रबल संकेत मिल जाते हैं, प्रबल संकेत होते हैं। यदि किसी जातक की कुंडली में दसम भाव में यदि किसी जातक की कुंडली में दसम भाव में मारक राशि मंगल हो या मारक अपनी राशि में बलवान होकर प्रथम, चतुर्थ, पंचम, सप्तम या नवम, दसम स्थान में हो तो सरकारी नौकरी के योग 100% बन जाते हैं और वह सरकारी नौकरी प्राप्त कर सकता है, जॉब पा जाता है। यदि मंगल स्वराशि का हो तो या मित्र राशि का हो तथा दशम में स्थित हो या मंगल दशमेश की युति हो तो सरकारी नौकरी के योग अच्छे बन जाते हैं। ऐसे योग बहुत ही अच्छे होते हैं और वह सफलता की सीढ़ियां चूमने लग जाता है और हमेशा वह अपने जीवन को सफल बनाता है। 15वां योग चंद्रमा केंद्र या त्रिकोण में बली हो तो सरकारी नौकरी का योग बनता है। 16वां योग यदि सूर्य बलवान होकर दशम में स्थित हो या सूर्य की दृष्टि दशम पर हो तो जातक सरकारी नौकरी के योग उसमें भी बन जाते हैं। यदि ऐसे योग आपकी कुंडली में बनते हैं तो 100% आपको सरकारी जॉब से कोई नहीं रोक सकता है। यदि किसी जातक की कुंडली में लग्न में गुरु या चौथे भाव में गुरु हो या दसवें ग्यारहवें भाव में स्थित हो तो जातक को सरकारी नौकरी के योग तब भी बनते हैं। 18वां योग यदि जातक के कुंडली में दसम भाव पर सूर्य, मंगल या गुरु की दृष्टि पड़े तो यह सरकारी नौकरी के योग 100% बनते हैं। प्रिय दोस्तों, ये जो इसमें लिखा हुआ आ रहा है इसको विशेष ध्यान से देखें, क्योंकि हम थोड़ा बोलने में भूल भी जाएं तो आप अच्छी तरह से उसको पढ़ सकते हैं। यदि दसम भाव में मंगल या दसम भाव पर मंगल की दृष्टि हो। 20वां योग यदि मंगल आठवें भाव की अतिरिक्त कहीं पर या उच्च राशि का हो तो 10 का हो तो। 21वां मंगल केंद्र पर स्थित हो तो योग बनते हैं। 22वां यदि लग्न में 10वें भाव में सूर्य, मेष या गुरु चतुर्थ भाव में हो तो अर्थात स्वराशि का मित्र राशि में हो, लग्नेश एक भाव में स्वामी लग्नेश पर दृष्टि हो तो ऐसे योग भी बनते हैं। तो आपके सरकारी जॉब के योग बन जाते हैं और आपको सफलता प्राप्त होगी। 24वां लग्नेश या 1+ दशमेश की युति। 25वां दशमेश केंद्र 1, 4, 7, 10 या त्रिकोण 5, 9 वे भाव में हो तो उपयुक्त योग होते हैं। जातक की सरकारी नौकरी मिलती है। जितने ज्यादा योग होते हैं होंगे उतनी बड़ी पदवी प्राप्त होगी।
27वां सूर्य चंद्रमा बृहस्पति सरकारी नौकरी में उच्च पदवी प्राप्त कराते हैं। और 28वां योग भाव द्वितीय षष्ठ एवं दसम भाव को अर्थ त्रिकोण सूर्य की प्रधानता होने पर सरकारी नौकरी प्राप्त होती है, सरकारी नौकरी के योग बन जाते हैं। 29वां योग सरकारी नौकरी के कारक ग्रह का संबंध सूर्य व चंद्रमा से होता है, जातक सरकारी नौकरी पा जाता है। 31वां योग दसम भाव में शुभ ग्रह होना चाहिए। 31वां योग दसवें भाव में सूर्य तथा मंगल एक साथ हो तो योग बनते हैं। 32वां योग पहले तथा नवम तथा दसवें घर में शुभ ग्रह होना चाहिए। 33वां पंच महापुरुष योग जीवन में सफल एवं उसके कार्यक्षेत्र में महत्वपूर्ण समझा जाता है। पंच महायोग कुंडली में मंगल, बुध, बृहस्पति, शुक्र एवं शनि अपनी राशि अथवा उच्च राशि का होकर केंद्र में स्थित होने पर पंच महापुरुष योग बनाते हैं। 34वां।